Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का welcome है आपके अपने Sunita Sharma vlogs पर। मॉर्निंग का टाइम हो रहा है, सुबह सुबह का टाइम साढ़े छः बज चुके हैं। हमारे यहाँ जो है छः बजे लाइट चली जाती है सुबह को, और साढ़े छः बज चुके हैं। मेरा झाड़ू वगैरह हो चुकी है, झाड़ू लग चुकी, बाहर भी लग चुकी, अंदर सारे में झाड़ू वगैरह लग चुकी है। अभी पोछा नहीं लगाया, अब पोछा लगाने जा रही हूँ। बाकी उससे पहले रख दिया मैंने चाय बनने के लिए, क्योंकि ये थोड़ा उबलती रहेगी। अभी मम्मी लेटी हुई है, कल मम्मी की तबीयत ख़राब हो गई थी थोड़ा सा, मतलब उल्टी वगैरह हो गई थी उनको। और तो कल तो उन्होंने चाय भी, मतलब ज़रा सी चाय ली कि मैं चाय नहीं, बिल्कुल कुछ भी खाया ही नहीं जा रहा था उनसे, बिल्कुल भी नहीं खाया जा रहा था। लेकिन अभी रख दिया मैंने चाय, तब तक सब उठकर तैयार हो जाएंगे। और भांजे भी आए हुए हैं तो वो भी हैं अभी, अभी बच्चे सब सो रहे हैं साथ में, तो तब तक उठ के तैयार हो जाएंगे जब तक मैं चाय वाय बनेगी, क्योंकि बिल्कुल मीडियम करके रख दी है मैंने, आराम से उबलती रहेगी मेरा जब तक काम हो जाएगा। तो ऐसे ही होता है मेरा मॉर्निंग का, मैं जल्दी से काम। और चिड़ियाओं की कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है ना, और सुबह सुबह की जो होती है कोयल कूकू करती हैं आजकल, जो कि बहुत ज़्यादा हर जगह आम वगैरह आ रहे हैं ना, तो उसमें जो है कोयल वगैरह घूमती रहती है सुबह। अभी मैं बाहर झाड़ू लगा रही थी ना, तब इतनी अच्छी आवाज़ आ रही थी, बहुत अच्छी। और इधर मैंने ये भिगो रखे हैं उड़द और राजमा, तो इनको भी बॉईल करने के लिए रख दूँगी, तो आराम से। अभी नहीं रखूँगी, पहले पोछा लगाने के बाद रखूँगी इनको उबलने के लिए, जो कि ये आराम से हम चाय वाय पियेंगे ना, तो आराम से उबलते रहेंगे। वैसे भी कोई भी चीज़ बनाओ फुल गैस करके बनाओगे तो उतनी अच्छी नहीं बनती है जितनी कि मीडियम गैस कर कर बनाते हैं, वो बहुत अच्छे से बनती है, मतलब अच्छे से उबल जाती है कोई भी चीज़ होती है। अब जैसे चाय है ना, उसका भी टेस्ट अलग होगा, आराम से जो पकती रहेगी धीरे धीरे, एक साथ उबाल के दे दो उसमें अलग ही टेस्ट होता है, वो अच्छी नहीं लगती। तो चलिए अभी पहले पोछा लगा लेती हूँ अपना।
अभी मैंने पोछा वगैरह भी लगा लिया है और भर के आई हूँ बहुत सारा कूलर में पानी, जो कि बहुत कूलर में पानी आता है। इधर मैंने इसको भी उबलने के लिए रख दिया है, अभी इसे मीडियम कर दूँगी। और अब लेके चलते हैं चाय, क्योंकि सब लोग उठ चुके हैं और चाय छान लेते हैं।
और चाय पीने के बाद में हमारी बहुत देर तक बातें चली बच्चों के साथ में बैठ के, और उसके बाद में फिर मैं आ चुकी हूँ क्योंकि मेरे राजमा भी बॉयल हो चुके थे और बच्चे चल दिए अब नहाने के लिए, तो क्योंकि वो उनका नहाना शुरू हो गया है। मैंने सोचा अपना काम ही ख़त्म कर लेती हूँ, तो मैं आ गई हूँ किचन में। तो जैसे कि उड़द राजमा मैंने बनाए हुए हैं, उनको मुझे फ्राई करना है, छौंकना है, तो इस वजह से मैंने ले लिया है टमाटर, यहाँ पर कुछ हरी मिर्ची ले ली हैं, तो इनको मैं चॉपर में चॉप करके रख लूँगी। और जब तक मेरा जो काम हो जाएगा ना, जैसे बच्चे नहाते हैं उस टाइम तक जो काम हो जाएगा वो मैं करके रख देती हूँ, क्योंकि फिर जो है ना एकदम मतलब बहुत ज़्यादा जल्दबाजी भी नहीं होती है फिर। और साइड में मैंने दूध भी गर्म कर लिया है, यहाँ पर ऑयल भी रख दिया मैंने कढ़ाई में, और इसको जो है छौंक दूँगी हींग जीरा डालकर। और फिर मैं डाली है मैंने एक प्याज, यहाँ पर एक प्याज काट लिया, उसको मैं थोड़ा सा ब्राउन होने तक पकाऊंगी, अच्छे से भून लूँगी इसको। और इसके बाद में मैं एक तड़का तैयार करूँगी इसमें, जो कि साइड में रखा हुआ है। उसके बाद टमाटर ऐड कर दूँगी उसमें। और यहाँ पर मैंने जितने भी मसाले हैं ना, सभी मसाले जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची और बाकी थोड़ा सा जो मसाला होता है ना किचन किंग मसाला, वो सब मैंने लेके, कसूरी मेथी वगैरह जितनी भी मसाले होते हैं ना, सब मैंने जो इसमें डलने होते हैं वो सभी मसाले लेके मैंने घोल तैयार किया है, जिसका टेस्ट जो है बिल्कुल भी अलग होता है। जैसे इस तरीके का हम घोल बनाते हैं ना उसका, क्योंकि मसाले जो है थोड़ा सा ज़्यादा भी हो जाते हैं जब घुल जाते हैं ना पानी के साथ में, तो थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं, तो वो भी ऐड कर दिया मैंने यहाँ पर। और यहाँ पर आधा कटोरी के करीब लिया मैंने ताज़ी दूध की मलाई, जो कि आज की जो दाल है ना ये और भी ज़्यादा टेस्टी बनी थी, बहुत टेस्टी लगी, बच्चों को बहुत पसंद आई। तो यही है ना कि जब बच्चे खुश हो जाते हैं ना कि ये चीज़ अच्छी बनी तो फिर बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने वो दाल भी ऐड कर दिया इसमें, थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दूँगी, थोड़ा गाढ़ा सा लग रहा है तो इतना ही पानी डालूँगी, क्योंकि साथ में मुझे चावल भी बनाने हैं इसके साथ में। और इधर रख दे रही हूँ मैं ये मम्मी के लिए खिचड़ी <laughs> जो कि मैं भी खा लूँगी क्योंकि थोड़ी ज़्यादा ही है। तो यहाँ पर मैं मम्मी के लिए खिचड़ी बना रही हूँ क्योंकि उनका पेट भी ठीक नहीं है और वैसे कुछ खा भी नहीं रही हैं, तो इसी वजह से जो है मैंने उसमें प्याज डाली थी, क्योंकि आज मम्मी को नहीं खानी थी तो फिर मैंने प्याज डाल ली इसमें। और ये जो है मैंने इसमें बस हल्दी पाउडर डाल के, नमक डाल के, थोड़ा सा घी डाल के और इसको रख दूँगी उबलने के लिए। बाद में डालूँगी इसमें तड़का। और इसको रखने के बाद मैं प्रिया को ये वाला काम सौंप कर जाऊँगी कि प्रिया तू देख लेना, क्योंकि इधर दाल भी उबल रही है, वो बंद कर देगी गैस को, और उतने ही देर में मैं आ जाऊँगी नहा कर, क्योंकि मुझे नहाने में थोड़ा सा लेट हो गया है आज। तो मैं।
और अभी मैं नहा कर भी आ चुकी हूँ। नहाने के बाद मैं करती हूँ मैं मंदिर में पूजा, जो कि मंदिर में पूजा मेरी हो चुकी है, जो भी मुझे पूजा करनी होती है। और बाकी तुलसी पे जल देना, ये मेरे सुबह के काम होते हैं। और उसके बाद मैं फिर आ चुकी हूँ मैं फिर से किचन में, क्योंकि इधर मेरी खिचड़ी भी बन चुकी है। तब तक प्रिया ने बंद कर दी थी और उसको भी पलट के रख दिया जो दाल थी। तो दोनों में मैंने एक ही साथ तड़का लगा दिया। इधर रायता बनाया मैंने, बूंदी का रायता जो है पुदीना डाल के, क्योंकि पुदीना की चटनी बनाई थी तो मैंने पहले पुदीना खाली पीस लिया था, हरी मिर्च और पुदीना। तो इधर ये पुदीना की चटनी बनाई है जो कि आमी डाल के, कच्ची आमी जो होती है ना, बहुत टेस्टी लगती है ये वाली चटनी साथ में। तो रायता भी मैंने पुदीना का बनाया है जो कि अच्छा लगता है आज गर्मियों में। और उधर खिचड़ी भी बन चुकी है, अभी मम्मी को मैं खिचड़ी दे दूँगी और मैं भी खिचड़ी खाऊँगी <laughs> क्योंकि मुझे भी अच्छी लगती है। और तो उसके बाद मैं अपना, मैं बाकी के काम कर लूँगी, जैसे खाना बनाना है और वो सब काम करूँगी। और इसी में मैं चावल बनने के लिए रख दूँगी। तो चावल भी बन चुके हैं मेरे और यहाँ पर बना लेती हूँ मैं खाना, क्योंकि बेटे को जो है भूख लग रही थी, तो इस वजह से दोनों के लिए, उनके लिए, क्योंकि जो मेरे भांजे हैं ना वो अभी गंगा जी गए हुए थे, तो फिर मैंने कहा चलो तुम्हारे लिए खा बना देती हूँ। तो यहाँ पे खाना तैयार हो चुका है, आप सब भी खा लीजिए।
तो अभी हमारा खाना पीना बन चुका है, कुछ बन भी गया है, कुछ नहीं भी बना है। जैसे कि खिचड़ी बनी थी तो वो मैंने मम्मी के साथ मैंने भी थोड़ी सी ले ली। और अभी जो मेरे भांजे हैं वो भी अभी गंगा नहा कर आए थे, तो वो वहाँ पर कुछ नाश्ता कर लिया उन्होंने, मतलब चाट वगैरह ले ली होगी वहाँ पर, तो इस वजह से उन्होंने भी नहीं कहा खाया। तो अभी कुछ खाना बनेगा और कुछ आज के इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। Bye bye.